हमारे पास फाइनेंशियल अकाउंटिंग, मैं सिर्फ FA की बात कर रहा हूँ, फाइनेंशियल अकाउंटिंग। फाइनेंशियल अकाउंट में कुछ वेटेज दे रखा है कि यूनिट नंबर जो वन है वो आएगा फिफ्टीन मार्क्स का, और अगर आप पेजेस के मामले में देखोगे तो सबसे बड़ा यूनिट वन मिलेगा आपको। अगर आप बुक्स के अंदर देखोगे यूनिट वन तो बहुत बड़ा है, उसमें खूब सारे चैप्टर्स भी हैं, तो उसमें कौन-कौन से आपको पॉइंट्स पढ़ने चाहिए वो भी पता होना बहुत जरूरी है। यूनिट नंबर टू में सिर्फ दो चैप्टर है, प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट जो कि हो रहा है, वैल्यूएशन ऑफ इन्वेंट्री बहुत सिंपल सा है जो कि डल चुका है, ये रिकॉर्डेड में से पढ़ना है, ठीक है, ये बीस नंबर का है। फाइनेंशियल स्टेटमेंट और एनपीओ में चॉइस आएंगी, तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट को आप अच्छे से कर लीजिए और एनपीओ में चॉइस आता है, तो इसमें एनपीओ को सबसे लास्ट में करना है आपको। अकाउंटिंग फॉर ब्रांच और डिपार्टमेंटल दोनों इंपॉर्टेंट है, पच्चीस नंबर का है। लास्ट का ये थ्योरेटिकल सब्जेक्ट है कंप्यूटर अकाउंटिंग। अब अगर हम इसको चैप्टर में बांट दें du के अकॉर्डिंग, तो पहला चैप्टर आपका इंट्रोडक्शन, मतलब भैया अकाउंट्स क्या है, अकाउंट्स कैसे बना नहीं बना, इसके अंदर से कुछ नहीं पूछा जाएगा। दूसरा चैप्टर कंसेप्चुअल फ्रेमवर्क, इसमें से भी कुछ नहीं पूछा जाएगा एग्जाम में। ये सारे चैप्टर्स आपकी किताब में या दिल्ली यूनिवर्सिटी ने इसलिए लिखा हुआ है ताकि जो बच्चा साइंस या आर्ट्स स्ट्रीम का स्टूडेंट है उनको ये पढ़ना जरूरी है, कॉमर्स वाले बच्चों को नहीं पढ़ना ये। इसके बाद इसमें से क्वेश्चंस पूछा जाएगा, इसके कौन-कौन से थ्योरी पूछे जाएंगे मैं बताऊं। अभी देखो यूनिट वन चल रहा है, यूनिट वन के अंदर ही आप ध्यान से देखोगे तो यूनिट वन पंद्रह नंबर में कितने चैप्टर आ गए हमारे, टोटल के टोटल सात चैप्टर है यूनिट वन में ही, जिसमें बच्चा एक तरीके से उलझ जाता है कि यार क्या पढ़ना है, कैसे करना है, यूनिट वन बहुत बड़ा है ये तो। और यूनिट वन में से आपको जो क्वेश्चंस पूछे जाएंगे ऑलरेडी आपको आते होंगे, वो इलेवंथ वाले क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, capital expenditure, revenue expenditure, going concern, full disclosure, ये सारी चीजें, उसको मैं अलग से बता दूंगा आपको, पंद्रह तारीख के बाद बता दूंगा वो चीजें कौन कौन सा इंपॉर्टेंट है। अभी फिलहाल के लिए इन सभी जो यूनिट वन को मैं कहूंगा आप अभी इग्नोर करके चलें। ये वो यूनिट है, ये वो चैप्टर्स हैं सारे जो कि थियोरिटिकल हैं और ये एग्जाम से कम से कम एक हफ्ते पहले करेंगे तो बेनिफिट मिलेगा, अभी पढ़ने का कोई फायदा नहीं। तो आप अपने माइंड से तो निकाल दे, जैसे बेसिक कॉन्सेप्ट एंड आपका, इसके बाद अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स क्या है, इनमें से क्वेश्चंस नहीं आता है, आईएफआरएस क्या है हमारा, इनमें से क्वेश्चंस नहीं पूछे जाएंगे।
अब आ जाते हैं यूनिट टू, ये काम का है। इसमें से आपको क्या पढ़ना है, एक तो ये एएस पढ़ना है, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड नाइन इंपॉर्टेंट है, थियोरेटिकल भी है और इसमें से कई बार प्रैक्टिकल क्वेश्चंस पूछा गया है, ये पढ़ना है। इसके बाद प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट आपका हो गया और ये हो गया। तो सर हमें पढ़ना स्टार्ट अभी करा ही नहीं है तो कैसे पढ़ें? तो सिंपल सी बात है, आपको इन तीनों में से फिलहाल कोई चैप्टर नहीं पढ़ना। मैं नंबरिंग लगा दूंगा कि पहले कौन सा चैप्टर आपको पढ़ना है जिससे दिक्कत ना हो। इंपॉर्टेंट यूनिट है, कितने नंबर का यूनिट है सर? ये 20 नंबर का यूनिट है, यानी ये तीन चैप्टर अगर आप कर लेते हो तो एग्जाम में आपके 20 नंबर पक्के हो जाते हैं। आगे आइए सर, अगला यूनिट फिर से ये 20 नंबर का, यानी सिर्फ दो चैप्टर कर लेते हो तो 20 नंबर हो जाता है, जिसमें से ये चैप्टर काफी लेंदी है और ये चैप्टर भी लेंदी है, लेकिन ये वाला चैप्टर आप जल्दी कर पाओगे क्योंकि इलेवेंथ क्लास के अंदर आपका जो ट्रेडिंग प्रॉफिट एंड लॉस और बैलेंस शीट वाला पार्ट था उसके लिए, और जो नॉन कॉमर्स स्टूडेंट बैकग्राउंड है पहले उन्हें इलेवेंथ का पूरा पढ़ना पड़ेगा तब समझ में आएगा ये। तो सबसे पहले मैं बच्चों को रिकमेंडेशन करूंगा नंबर वन पे आप ये करें, देखो मैं नंबरिंग लिख रहा हूं, तो नंबर वन पे आप इस चैप्टर को स्टार्ट करें, करना चालू कर दें। जिन्होंने कुछ नहीं पढ़ा और सोच रहे हैं अब यार स्टार्ट करेंगे या कैसे पढ़ना स्टार्ट करें, तो नंबर वन पे ये चैप्टर उठाना है। बुक्स आपको पहले ही लेके चलना है। इसके बाद आगे देखा जाए chapter name accounting for inland branch, ये भी अभी फिलहाल नहीं करना, डिपार्टमेंटल भी नहीं करना, लीज भी नहीं करना, और लास्ट कंप्यूटराइज। टोटल 16 चैप्टर है। इसके बाद जो आपको चैप्टर उठाना है वो उठाना है नंबर दो पे इन्वेंट्री। नंबर दो पे आपको उठाना है इन्वेंट्री। दोनों चैप्टर करने के बाद आपके आराम से 25 से 30 नंबर बन जाते हैं। नंबर तीन पे जो आपको उठाना है that is आपको उठाना है ब्रांच, सिंपल सा चैप्टर है। नंबर तीन पे आपको जो पिक करना है वो ब्रांच। इस सीक्वेंस में अगर आप पढ़ते हैं ना तो आपको दिक्कत नहीं होगी। और अगर आप भी अभी भी वेट कर रहे हो ना कि यार अब पढ़ेंगे तो हो जाएगा, थोड़े दिन और वेट कर लेते हैं, शायद आ, कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पता चल जाएगा या du में से कुछ बता देंगे, कुछ नहीं पता लगने वाले। आपके पेपर की डेट शीट आ गई है और कुछ बच्चों के मन में ये तो टेंटेटिव है सर, वही फाइनल डेट शीट निकल के आएगी आपकी। डिपार्टमेंटल अकाउंट अभी नहीं करना, अकाउंटिंग फॉर लीज अभी नहीं करना, ब्रांच पहले कर लीजिएगा। इसके बाद नंबर दो देखो कितने कितने लगा दिए, तीन लगा दिए। नंबर चार पे आप घूम फिर के आओगे और नंबर चार पे आप जो करोगे वो करोगे that is आपका property plant and equipment number चार पे। जैसे ही नंबर चार पे ये चैप्टर आपका खत्म होता है, नंबर चार के बाद आप आ जाओगे सर किसके ऊपर, आप आ जाओगे नंबर पांच पे ये और नंबर छह पे लीज।
इसके बाद नंबरिंग कर लेना, आप लिख लेना, ऐसा नहीं अब बस सोचो। और नंबर छह के बाद नंबर सात पे आपको करना है रेवेन्यू रिकॉग्निशन। पहला यूनिट तो मैंने छुड़वा दिया, मत करो भाई, ये मैं बता दूंगा क्या आएगा। इसके बाद हमारा देखो सब चैप्टर पे निशान लग गए। इसके बाद हमारा आएगा आठवें नंबर पे, सातवें के बाद आठवें नंबर पे इसको लास्ट में कवर अप करना है। इसके अंदर से भी क्या-क्या कॉन्सेप्ट कवर करके जाना है ये मैं चैप्टर वाइज आपको सारे वीडियो में बना के दे दूंगा। और अभी जो बच्चे पढ़ रहे हैं वो सीधा कंटेंट में जाएंगे और कंटेंट से देखेंगे। लाइव क्लास को फॉलो नहीं करना है आपको, क्योंकि लाइव से हम क्या करते हैं सीधा कंटेंट में मूव कर देते हैं। तो आपको कंटेंट में से देखना है, सर सीधा कंटेंट में से देखना है। सर पढ़ने का एक बच्चे ने भी, और ये टैली आप टेन ईयर से करोगे, और यूनिट वन भी मैं आपको टेन ईयर से ही रिकमेंडेशन करूंगा। अब बहुत सारे बच्चों को पता नहीं कि टेन ईयर होता क्या है और कैसे करते हैं, तो सिंपल सी बात है, आपको अकाउंट्स में, FA में, Financial account, चाहे प्रोग्राम का बच्चा हो चाहे ऑनर्स का, इसको अच्छे से समझने के लिए आपको बुक लेना पड़ेगा। और अभी इतना टाइम है आपके पास, अगर देखा जाए तो नवंबर पूरा है तीस दिन, और दिसंबर भी लगभग है क्योंकि आपके पेपर जनवरी से हैं। तो दो, आप ये कंजूसी मत करना, बुक क्या लेंगे, बुक दो हो सकता है आपका, जे आर मोंगा, या फिर इसमें आता है बी के गोयल, बी के गोयल। और इसके साथ आपको मस्ट है टेन ईयर। अभी आप सभी बच्चों को नहीं पता होगा कि टेन ईयर क्या होता है, और टेन ईयर के ये राइटर के नाम है इनके। मैं प्रेफर ये वाली बुक कर रहा हूं, जितने भी क्वेश्चंस करा रहा हूं इससे करा रहा हूं मैं। टेन ईयर जो लेना है आपको, टेन ईयर लेना है आपको शिवदास का, पब्लिशर का। सर बुक कहाँ मिलेगी? बुक आपको नियर बाय शॉप से ले लेनी है जाके, कहीं भी बुक स्टोर है, थोड़ा दूर अगर आपके घर है तो जाना पड़ेगा लेने के लिए, और डेफिनेटली टेन ईयर वहां मिल जाएगा। अगर आपने बुक ले लिया है और टेन ईयर नहीं लिया है तो मैं वेबसाइट भी दिखा देता हूं आपको। आप वेबसाइट पे जाओगे और यहाँ पे टाइप करोगे Shivdas dot in, Shivdas dot in पे जाओगे आप, और यहाँ से आप अपने टेन ईयर को इजीली ऑर्डर कर सकते हो। जैसे कि इसके अंदर इनकम टैक्स का मेरा टेन ईयर आता है और फाइनेंशियल मैनेजमेंट का आता है, तो यहाँ से आप बड़े इजीली अपने टेन ईयर को ऑर्डर कर सकते हो।
हाँ देखो ये Financial accounting, तो आप जाओगे यहाँ से ऑर्डर करोगे, विद इन अगर दिल्ली में हो तो एक से दो दिन में आपके घर पे डिलीवर्ड हो जाता है। जो भी चार्जेस वगैरह है वो वहां पे स्टोर होगा। कॉन्टैक्ट नंबर इनसे ले सकते हो, मैं कॉन्टैक्ट नंबर आपको पर्सनली भी दे देता हूँ कि अगर आपको कोई क्वेरी होता है कि सर इस सब्जेक्ट का है या अवेलेबल नहीं है, उसका पीडीएफ मैंने टेलीग्राम पे भी और उसका पीडीएफ मैंने कौन कौन से सब्जेक्ट्स मिल जाएंगे आपके कोर्स में भी डलवा दूंगा और मैं WhatsApp ग्रुप चैनल पे भी डलवा दूंगा। अगर फिर भी टेन ईयर में दिक्कत आती है, नियर बाय शॉप पे नहीं मिल पाती, तो मैं नंबर दे देता हूं। ग्रीस आहूजा, नंबर मैं लिख रहा हूं, इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं, seven zero double triple one four seven six three zero. इस नंबर पे हम कॉन्ट्रैक्ट सॉरी कांटेक्ट कर सकते हैं। नाम है ग्रीस जी। वहां पे सारा सेल्स के मैनेजर है वो शिवदास एंड सन्स पब्लिकेशन में, वहां पे सारा का सारा सेल्स का ये देखते हैं। तो अगर किसी भी राइटर से कंफ्यूजन है, दुकान वाले बोल रहे हैं आपको कि नहीं आई बुक नहीं, तो जो प्रॉपर जानकारी आपको इनसे मिल जाएगी। इनसे पूछ लीजिए कि सर ये टेन ईयर मार्केट में है, अगर बोलते हैं तो ये अपना जैसे भी क्यूआर कोड या फिर जैसे भी पेमेंट करवा के आपके घर पे कैश ऑन डिलीवरी भी ऑप्शन है, आपको मिल जाता है। तो पढ़ने का तरीका तो देखो आपको ये फॉलो ही करना पड़ेगा, इसके अलावा दूसरा ऑप्शन नहीं है कोई भी। बाकी देखो आपको क्लासेस जो है मैं पंद्रह तारीख तक सारा रेगुलर क्लासेस जैसे ले रहा हूँ, एक दिन में मैं मुझे चाहे जितने भी क्लास लेनी पड़ी, पंद्रह तारीख तक मैं आपका पूरा का पूरा सिलेबस अरेंज करके करा दूंगा। पंद्रह के बाद मैक्सिमम पंद्रह से बीस मान के चल रहा हूं मैं, उसके बाद फिर हम रिवीजन मोड पे आ जाएंगे, ठीक है ना। फिर हम क्या करने वाले हैं, इसके रिविजन्स करने वाले हैं। नहीं, ई बुक नहीं लेना किसी का भी, पीडीएफ से मत पढ़ना किसी का, सीधा आप हार्ड कॉपी से पढ़िए। आप पता है क्या, वो चीजें कॉलेज के अंदर कई बार ट्रेंड होता है, बहुत सारे स्टूडेंट बोलते हैं कि यार कौन पढ़ता है बुक से, कॉलेज तो ऐसे ही हो जाता है, कॉलेज कौन पढ़ता है, कॉलेज तो ऐसे ही होता है। लेकिन आप ध्यान रखिएगा एग्जाम में टाइम में आपकी हालत खराब हो जाएगी कॉलेज में। तो बड़ी सिंपल सी बात है, दूसरे की सुनी सुनाई बातों को छोड़िए। और आपको टाइम इतना नहीं मिला है, du वालों के आप शुक्रगुजार मानिए कि आपका पेपर जनवरी में डाला, नहीं तो वो दस दिसंबर को डालते हैं आपका पेपर, वैसे देखा जाए तो। तो नवंबर के बाद दिसंबर में पेपर हो जाता है, तो आपको एक महीना संभलने का टाइम मिल गया, इतने पेपर हो रहे हैं इस वजह से। तो मेरे हिसाब से आपको समझ में आया होगा कि कौन से चैप्टर कैसे करना है और क्या पढ़ना है और क्या नहीं पढ़ना है। इसी सीक्वेंस में आपको पढ़ते जाना है। कंटेंट में सारे फोल्डर्स डले हुए हैं, फोल्डर के अंदर आपको इजीली सारी चीजें मिल जाएंगी। आप लाइव सेक्शन को फॉलो ना करें, कंटेंट को फॉलो करें, उसके अंदर और भी चीजें मैं अरेंज करके अपडेट कर दूंगा। तो मेरे हिसाब से आपको चीजें समझ में आ गई होगी कि किस तरीके से पढ़ना है, नहीं पढ़ना है, जितने बच्चे नए ज्वाइन हो रहे हैं। और अगर आप अभी से डेडिकेटली पढ़ाई पे फोकस करोगे तो हो जाएगा। इसके बाद बिजनेस लॉ का लाइव टेन ईयर।
लंच में लिया ना फिर, ठीक है। तो मैं बिजनेस लॉ के भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बता दूंगा कि हाँ भैया ये क्वेश्चंस एक से दो दिन में मैं तैयार कर लूं और सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बता दूंगा, इसी में से पेपर आपका आएगा। ऐसा ही बॉम्ब का भी मैं क्वेश्चन सारी कोशिश करूंगा कि एप्लीकेशन के फोल्डर में डाल दूं और ताकि आपको मिल जाए। क्लियर है? तो जो बच्चे एप्लीकेशन पे, जो बच्चे यूट्यूब पे भी पढ़ रहे हैं उनको भी मैं बोलना चाहूंगा कि आप सीक्वेंस से पढ़िए और एक स्टडी प्लान टाइम टेबल बना के पढ़िए, नहीं तो आपके हाथ से ये वाला मंथ तो गया ही, अगला नेक्स्ट मंथ भी निकल जाएगा और फिर आपका जनवरी आ जाएगा और पता भी नहीं चलेगा आपका एग्जाम आ गया। ठीक है।